पालिट इसके लाल लाज नामे उसका सूरज लाज चुटी ममा वह यह पिचरेड हो गए अब क्या होता हूँ ऐसे ही है सूरज गुस्से में लाल नहीं आपका गुला हो जाता है यह कहानी है गर्म सूरज की उसकी गर्मी से परेशान उसके अपनों की यह कहानी है इस गर्म शरीर के ठंडे सपनों की मासूल सूरज अपनी गर्मी से अंजाना था आइसक्रीम खाने के लिए दिवाना था सौफ्टी पकरता तो जल जाती और दूद की कुलफी पिगल जाती घर की चीजों में भी गर्मी दिखती रही पेरेंट्स की टेंशन बढ़ती रही पर भई होसला तो रखना था भई बच्चा भी तो अपना था ठंडे को गरम करना बाल्टी के पानी को बॉल करना बहन के बालों को स्ट्रेट करना और कभी-कभी मस्ती में डेर डेविल बनना फेस पे कलन के खेत की मुलतानी मिट्टी हेड पे बच्चन की दुकान का ठंडना थे पीट पे शारू का कूल-कूल पाउडर भी उड़ गया और मुन्ना बरब डीपो का आइडिया भी भाब बन गया बाबाप ने क्या-क्या नहीं किया बंदिर की घंटी, चर्थ में फादर बंटी, गुरद्वारे की सीडियां और दरगा की कवालियां पर सूरज, ज्यों का त्यों रहा मिया बस अब लांस रिजोर्ट है इसकी शादी शायद इसी से इसी गर्मी निकल जाए लड़की के घर चाई की चुस्की चल रही थी सूरज मुखी शर्माते होए भजिया तल रही थी इतने में लड़की के पपा छिलर जी बोले चक्रवर्ती जी ने किया साइलेंट मोड छिलर फैमिली के सामने की सूरज की गर्मी डाउनलोड सुनकर छिलर जी फिर से बोले बस इतनी दी बात बेटा सूरज मुखी अरे सुपका मूर मिठा कर आओ भाई सूरज मुखी जट से कुलफी ले आई एक एक के सबको थमाई ये लिजे बट इस बार सूरज की गुल्फी ना पिखल पाई और ये देख छुटकी चिल्लाई ममा, भया ठीक हो गए रिष्टा वक्का हो गया सूरज वाकरी चंगा हो गया इस तरह हमारी थंडी गरम स्टोरी का पिल्डो गया